Hello friends, welcome to our channel complete study. आज इस वीडियो में हम ICS Sirsa branch के पेपर टू का Math Solution करने वाले हैं, जो पेपर हुआ था 9 अप्रैल को evening shift के अंदर। मॉर्निंग शिफ्ट वाले का Solution हम ऑलरेडी कर चुके हैं। तो अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन पर। एक साहूकार चार परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से धन उधार लेता है तथा ब्याज को वर्ष के अंत में लौटाता है। वह धनराशि को छह परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से, जबकि ब्याज अर्धवार्षिक रूप से संयोजित होता है, तो उधार देता है तथा ब्याज वर्ष के अंत में ही लेता है। इस प्रकार प्रति वर्ष वह एक सौ चार पॉइंट पाँच रुपये का लाभ प्राप्त करता है। उसके द्वारा ली गई धनराशि कितनी है? तो मान लेते हैं यहाँ पर कोई साहूकार है, उसने कहीं से धनराशि उधार ली चार परसेंट की रेट से, और फिर ये धनराशि उसने आगे किसी को उधार दे दी और छः परसेंट की रेट से उधार दी, और जो कंपाउंड इंटरेस्ट उसने प्राप्त किया वो अर्धवार्षिक रूप से लिया था। तो यहाँ से हम निकाल लेते हैं कि अर्धवार्षिक में उसका रेट और टाइम कितना होगा। बारह महीने की रेट कितनी है? छः परसेंट। तो अर्धवार्षिक का मतलब क्या कि छः महीने में वो ब्याज प्राप्त करेगा, तो छः महीने की रेट कितनी हो जाएगी? तीन परसेंट की। तो उसकी रेट कितनी हो जाएगी अब? तीन परसेंट की, ये हो जाएगी रेट। अब टाइम कितना हो जाएगा? अर्धवार्षिक का मतलब है कि छः महीने में ब्याज प्राप्त करेगा, तो एक साल में कितनी बार ब्याज लेगा वो? दो बार, क्योंकि एक साल में छः महीने के दो स्लॉट बनेंगे। तो यहाँ से टाइम हो जाएगा दो, दो वर्ष हो जाएगा, या फिर रेशियो से निकाल सकते हो। अर्धवार्षिक का मतलब छः बटा बारह, इसका मतलब एक बटा दो, ये हो जाएगी रेशियो। अब इस रेशियो की मल्टीप्लाई करते हैं हम रेट से डायरेक्ट और टाइम से इसका डिवाइड करते हैं, तो यहाँ से टाइम आ जाएगा दो वर्ष, रेट आ जाएगी तीन परसेंट की। अब यहाँ से आप सक्सेसिव परसेंटेज निकाल सकते हो, सक्सेसिव परसेंटेज वाला फॉर्मूला लगा के हम रेट निकाल लेंगे। ए प्लस बी प्लस में ए बी डिवाइड में हंड्रेड, तो ये रेट हो जाएगी थ्री प्लस में थ्री प्लस में तीन तीन नौ डिवाइड में हंड्रेड, तीन और तीन छः, तो ये हो जाएगा छः पॉइंट जीरो नौ परसेंटेज, ये हो जाएगी उसकी रेट जो उसने उधार दिया था वो प्रिंसिपल, और इसने लिया था चार परसेंट की रेट से। तो इन दोनों का अंतर कितना आ जाएगा? दो पॉइंट जीरो नौ परसेंट का। तो ये उसने प्रॉफिट कमाया था इतने परसेंटेज में, और ये वैल्यू हमें दे रखी है एक सौ चार पॉइंट पाँच रुपये की। तो हमें क्या निकालना है कि उधार ली गई धनराशि कितनी थी। तो उधार ली गई धनराशि होगी हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालनी है, तो एक सौ चार पॉइंट पाँच डिवाइड में दो पॉइंट जीरो नौ, तो ये है एक परसेंटेज की वैल्यू। निकालनी है हंड्रेड परसेंट की वैल्यू, तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई, यहाँ से पॉइंट हटाएँगे तो नीचे आएगा दस, यहाँ से पॉइंट हटाएँगे तो नीचे आएगा सौ, फिर वो सौ चला जाएगा ऊपर। तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल। अब दो सौ नौ का ये कितने मल्टीपल है? ये है पाँच मल्टीपल।
तो ये हो जाएगा पाँच और तीन जीरो है, यानी कि धनराशि हो जाएगी पाँच हज़ार, ऑप्शन सी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पर। एक होज में तीन पाइप ए, बी तथा सी लगे हैं। ए तथा बी उसे क्रम से तीन तथा चार घंटे में भर सकते हैं, जबकि सी पूरे भरे होज को एक घंटे में खाली कर सकता है। यदि तीनों पाइप क्रम से तीन, चार तथा पाँच बजे अपराह्न खोले जाएं तो होज किस समय खाली हो जाएगा? सबसे पहले हमें इनकी एफिशिएंसी निकालनी होगी। तीन पाइप दे रखे हैं हमें, ए, बी और सी। ए पाइप किसी टैंक को तीन घंटे में भर सकता है, यह है टाइम और टाइम है हावर में। और बी पाइप ये भर सकता है चार घंटे में, और सी पाइप पूरे होज को एक घंटे में खाली कर सकता है, ये खाली करने वाला पाइप है तो माइनस से डिनोट कर लेते हैं। इसका एलसीएम लेंगे, एलसीएम कितना आएगा बारह। एलसीएम क्या होता है, ये कैपेसिटी होती है। अब कैपेसिटी अपॉन में टाइम, ये होती है एफिशिएंसी। तो एक की एफिशिएंसी हो जाएगी चार, यानी कि एक घंटे में चार लीटर भरेगा। ये बारह कैपेसिटी मान लेते हैं लीटर में है। और बी की कैपेसिटी एफिशिएंसी हो जाएगी बारह बटा चार यानी कि तीन, और सी की एफिशिएंसी हो जाएगी बारह। अब तीनों की एफिशिएंसी को अगर हम जोड़ें, ये बारह माइनस का होगा क्योंकि खाली करने वाला, तो तीनों को जोड़ेंगे चार और तीन सात प्लस का माइनस का बारह, यानी कि माइनस की पाँच एफिशिएंसी आएगी। इसका मतलब क्या हो जाएगा कि एक घंटे में पाँच लीटर खाली होगा, माइनस है ना तो खाली होगा जब तीनों पाइप चालू रहेंगे तब। अब दूसरी लाइन में हमें बोला था कि यदि तीनों पाइप क्रम से ए पाइप को खोला गया तीन बजे, बी पाइप को खोला गया चार बजे और सी पाइप को खोला गया पाँच बजे, तो ए पाइप तीन बजे खोला गया तो पाँच बजे तक वो दो घंटे तक पानी भरेगा और एक घंटे में ये चार लीटर पानी भरता है ए, तो दो घंटे में कितना पानी भरेगा आठ लीटर। ये तो भरने वाले थे, प्लस से डिनोट कर लेते हैं, ये खाली करने वाला था। अब बी चार बजे खोला गया तो पाँच बजे तक ये एक घंटे तक पानी भरेगा, तो एक घंटे में कितना पानी भरता है ये चार लीटर, सॉरी तीन लीटर, तीन लीटर ये बी भरेगा। अब पाँच बजे ये तीनों चालू रहेंगे तो पाँच बजे तक टंकी में ग्यारह लीटर पानी भर चुका था। अब पाँच बजे के बाद ये तीनों चालू रहेंगे और तीनों चालू रहते हैं तब ये एक घंटे में पाँच लीटर पानी खाली कर देते हैं जब तीनों चालू होंगे। और टैंक में पानी है ग्यारह लीटर, एक घंटे में पाँच लीटर खाली करते हैं तो ग्यारह लीटर कितने घंटे में खाली करेंगे, तो ग्यारह बटा पाँच, तो ये हो जाएगा पाँच दूनी दस यानी कि दो घंटे और एक बटा पाँच बचेगा। इसको मिनट में बढ़ाने के लिए साठ से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये हो जाएगा बारह, यानी कि दो घंटे बारह मिनट में ग्यारह लीटर पानी खाली हो जाएगा टैंक में से।
अब हमें निकालना है टाइम, तो पाँच बजे के बाद हम काउंट करें कि पाँच बजे के बाद तीनों खाली करेंगे, दो तो भरेंगे और सी जो है वो खाली करेगा। तो किस रेट से खाली करेंगे, एक घंटे में पाँच लीटर। तो पाँच बजे के बाद, पाँच बजे के बाद दो घंटे बारह मिनट लगती हैं, इसका मतलब सात बजकर बारह मिनट पर टैंक खाली हो जाएगा, ऑप्शन बी। अब चलते हैं ट्वेंटी एट पर, ये होगा यहाँ पर छः, दिखाई नहीं दे रहा होगा, छः होगा यहाँ पर। छः सेंटीमीटर व्यास वाली दो लोहे की गोलियां एक छः सेंटीमीटर अर्धव्यास वाले एक बेलनाकार बर्तन में डाले गए पानी में डुबोई जाती हैं, तो बर्तन में पानी का तल कितना ऊपर उठेगा। दो गोलियां हैं, इसका मतलब ये हो जाएगा स्फेयर, गोले की शेप में, और इनका जो व्यास है वो छः सेंटीमीटर का है, तो रेडियस कितनी हो जाएगी, रेडियस हो जाएगी थ्री सेंटीमीटर। इन दोनों को हमें एक बेलनाकार बर्तन में डालना है। तो मान लेते हैं कि पहले इस बर्तन में इतना पानी था, फिर हमने इन दोनों गोलियों को इस बर्तन में डाल दिया। तो दोनों गोलियों को बर्तन में डालने से जो पानी है वो थोड़ा ऊपर उठेगा। मान लेते हैं यहाँ तक ये पानी ऊपर उठ गया, पहले इतना था अब इतना हो गया, तो ये इसकी हाइट बढ़ जाएगी। और यही हाइट हमें निकालनी है कि पानी का तल कितना ऊपर उठेगा। तो ये हाइट है, इतना ऊपर उठेगा, ये हाइट हमें निकालनी। कैसे निकालेंगे, जो दोनों गोलियों का वॉल्यूम होगा वो बराबर होगा इतनी हाइट के वॉल्यूम के साथ। तो गोले का आयतन कितना होता है, four by three pi r cube. इसको मान लेते हैं आर वन से, और यहाँ पर ये रेडियस थी are to से मान लेते हैं, ये रेडियस हमें दे रखी थी छः सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर अर्धव्यास दे रखा था। तो इसका आयतन कितना होता है, इसके बराबर लिखेंगे one by three, sorry one by three नहीं होता इसमें, इसमें होता है pi r square h, pi r square h. इसको are to से डिनोट कर लेंगे। अब ये कितना हो जाएगा वॉल्यूम, जो इतनी हाइट पे ऊंचा उठा है इस वॉल्यूम के बराबर। तो यहाँ से अब ये four by three pi r cube है, ये तो है एक गोले का, और गोले हमारे पास दो, तो दो से इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब इसको सोल्व कर लेते हैं, पाई से पाई तो कैंसिल हो जाएगा, और ये हो जाएगा दो गुणा में चार बटा तीन, आर वन था यहाँ पर थ्री, तो थ्री का क्यूब, तो तीन की मल्टीप्लाई करेंगे तीन बार, are to का स्क्वायर तो छः गुणा में छः हाइट हमें निकालनी है। तीन से तीन कैंसिल, तीन से छः को कैंसिल करेंगे दो, तीन से छः को कैंसिल करेंगे दो, दो गुणा दो चार से चार कैंसिल, तो एच किसके बराबर है, दो के बराबर, दो सेंटीमीटर। तो ऑप्शन बी हमारा आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं ट्वेंटी नाइन पर। चीनी के भाव में बीस परसेंट की कमी हो गई है। अब एक व्यक्ति छत्तीस रुपये में पाँच सौ ग्राम अधिक चीनी खरीद सकता है। चीनी का प्रति किलोग्राम प्रारंभिक भाव क्या था?
यहाँ पर लिखेंगे प्राइस। प्राइस में क्या हुआ कि 20% की कमी, 20% होता है एक बटा पाँच। अगर प्राइस पहले पाँच था तो अब एक की कमी हो गई तो कितना हो जाएगा चार। कंजम्पशन क्या हो जाएगा प्राइस का उल्टा, यानी कि चार से पाँच, क्योंकि एक्सपेंडिचर बराबर होता है इसलिए इनकी रेशियो रिवर्स हो जाती है। अब क्या बोला है देखो, कंजम्पशन एक बढ़ गई, यानी कि एक रेशियो ज़्यादा खरीद पाते हैं हम, एक रेशियो ज़्यादा खरीद पाते हैं, और इसने हमें बोला है कि 500 ग्राम अधिक खरीद पाते हैं, तो एक रेशियो की वैल्यू किसके बराबर होगी, 500 ग्राम के बराबर। पूछा क्या है, चीनी का प्रारंभिक भाव, तो पहले वाला, पहले वाला इस साइड है, तो चार रेशियो की वैल्यू निकाल लो। एक रेशियो 500 ग्राम के बराबर है तो चार रेशियो किसके बराबर होगा, 2000 ग्राम के बराबर। 2000 ग्राम मतलब 2 किलोग्राम, तो इसकी वैल्यू कितनी है, 2 किलोग्राम। पहले वो 2 किलो चीनी खरीदता था, कितने रुपए में खरीदता था, 36 रुपए में। तो एक किलो चीनी का भाव कितना हो जाएगा, छत्तीस बटा दो, ये है रुपए, ये है केजी, तो दो से कैंसिल करेंगे 18, यानी कि 18 रुपये पर केजी। एक किलो का भाव 18 रुपये, ऑप्शन बी। अब चलते हैं 30 पर। पी क्यू एवं आर ने मिलकर क्रम से तीन रेशियो चार रेशियो पाँच के अनुपात में धन लगाकर एक व्यवसाय आरंभ किया। छह महीने बाद आर ने अपने द्वारा लगाई गई धनराशि का आधा भाग निकाल लिया। यदि पी द्वारा लगाई गई धनराशि सत्ताईस हजार रुपये थी और वर्ष के अंत में मुनाफा तैंतालीस हजार रुपये था, तो उस लाभ में पी और आर के हिस्से के बीच अंतर क्या होगा। पार्टनरशिप से है ये क्वेश्चन। तीन पर्सन थे पी क्यू आर, इन्होंने इन्वेस्ट किया तीन रेशियो चार रेशियो पाँच में। फिर बोला है कि छः महीने बाद आर ने अपने द्वारा लगाई गई धनराशि का आधा भाग निकाल लिया। तो आर ने इन्वेस्ट किया था पाँच रेशियो में, तो इसका आधा करेंगे तो 2.5 आएगा, और हमें पॉइंट में नहीं लेके आना, पॉइंट में लेके आएंगे तो फिर जो हमारी कैलकुलेशन है वो थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगी। तो एक काम कर लेते हैं, इसको हम तीस बना लेते हैं, इसको बनाते हैं चालीस, इसको पचास, इससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, रेशियो बराबर ही रहेगी। अब क्या इसका हाफ करेंगे तो पच्चीस आएगा, यानी कि पॉइंट में नहीं आएगा। तो छः महीने के बाद बोला, यानी कि छः महीने तक तो इसने पचास रुपये ही रखे, सो रेशियो ये पचास रेशियो ही रखे छः महीने के बाद, और छः महीने के बाद आधा भाग निकाल लिया तो बचेगा कितना, पच्चीस। उसके बाद हमसे पूछा था कि वर्ष के अंत में, यानी कि एक वर्ष के लिए रखेंगे, तो छः महीने के लिए तो पचास रखा और छः महीने के लिए पच्चीस रखा, इनको जोड़ेंगे और इसने तो बारह महीने के लिए चालीस ही रखे और पी ने बारह महीने के लिए तीस ही रखे। अभी यहाँ से निकाल लेंगे प्रॉफिट, रेशियो निकालनी होती है, कुछ कैंसिल होता है तो कैंसिल कर लो। छः सभी में कॉमन है, छः छः और यहाँ से दो बचेगा, यहाँ से फिर दो बचेगा, और कुछ कैंसिल होता हो और कैंसिल ऐसे करना है, देखो यहाँ पर चार टर्म बनेगी तो चारों में कॉमन होना चाहिए, पाँच से कैंसिल कर सकते हैं, पाँच यहाँ से बचेगा दस, यहाँ से पाँच आठ चालीस, पाँच छः के तीस, तो यहाँ से बचेगा छः गुणा दो बारह, यहाँ से बचेगा आठ गुणा दो सोलह, और यहाँ से दस ये है और पाँच ये है, बीच में प्लस है तो दस और पाँच पंद्रह। ये हो जाएगी इनकी प्रॉफिट की रेशियो। टोटल प्रॉफिट की रेशियो कितनी हो जाएगी, दो और छः आठ और पाँच तेरह, हसल एक तीन और एक चार, तैंतालीस रेशियो टोटल प्रॉफिट है। और ये हमें दे रखा था कि टोटल लाभ कितना था, तैंतालीस हज़ार, तो तैंतालीस रेशियो बराबर तैंतालीस हज़ार। पूछा क्या है, पी और आर के हिस्से के बीच अंतर, तो इनके बीच कितना अंतर है, तीन रेशियो का। तैंतालीस रेशियो तैंतालीस हज़ार के बराबर है, तो तीन रेशियो किसके बराबर होगी, तीन हज़ार के बराबर, क्योंकि एक रेशियो की वैल्यू है एक हज़ार, तो तीन हज़ार इसका आंसर होगा ऑप्शन सी। यहाँ पर सत्ताईस हज़ार का कुछ काम नहीं था। अगर इसको आप यूज भी करोगे कि हमने मान लिया ए कितना है सत्ताईस हज़ार, फिर सभी की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, फिर इसको सोल्व करोगे लास्ट में फिर यही रेशियो निकल कर आएगी, तो इतना टाइम क्यों खराब करो जब आपको यही चाहिए। तो अब चलते हैं थर्टी वन पर। यदि eight A minus B square is equal to twenty four, eight A plus B square is equal to fifty six, तो हमें क्या निकालना, ए प्लस बी। दो इक्वेशन बना रखी हैं, दोनों को एक बार ऐड कर देते हैं। ये दे रखा चौबीस के बराबर एट ए प्लस में बी स्क्वायर, ये दे रखा छप्पन के बराबर। अगर दोनों को ऐड करें तो इससे तो ये कैंसिल हो जाएगा क्योंकि ये माइनस का ये प्लस का, तो आठ और आठ सोलह ए बराबर में छप्पन और चार साठ और बीस अस्सी, तो ए बराबर में सोलह पाँच अस्सी होता है, यानी कि ए की वैल्यू है पाँच। अब ए की वैल्यू को किसी भी इक्वेशन में पुट कर दूँ, यहाँ पर पुट कर देते हैं, ए कितना है पाँच, तो एट ए कितना हो जाएगा आठ पंजे चालीस, डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर देते हैं, चालीस प्लस में बी स्क्वायर बराबर में छप्पन, तो बी स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा छप्पन माइनस चालीस यानी कि सोलह, और बी हो जाएगा यहाँ से चार। पूछा क्या था ए प्लस में बी यानी कि पाँच और चार नौ, ऑप्शन सी। अब चलते हैं थर्टी टू पर। चालीस लीटर सोरे के अमल में अमल और पानी का अनुपात दो अनुपात तीन है, इसमें कितना पानी मिलाया जाए ताकि अमल और पानी का अनुपात दो अनुपात पाँच हो जाए। तो कोई तीस लीटर का Solution है, इसमें एसिड और वाटर, इसकी रेशियो थी दो रेशियो तीन, इसमें हमें कुछ पानी मिलाना है, तो मिलाना क्या है पानी, और पानी मिलाने के बाद ये रेशियो हो जाएगी दो रेशियो पाँच। तो हमने ऐड क्या किया है वाटर, तो एसिड की रेशियो बराबर होनी चाहिए और बराबर है भी, अगर बराबर नहीं होती तो इसको बराबर करते। तो कितनी रेशियो हमने ऐड किया है दो रेशियो, दो रेशियो की वैल्यू हमें यहाँ से निकालनी है। फिर बोला था कि तीस लीटर Solution है और पहले रेशियो में कितना था ये दो और तीन पाँच, तो पाँच रेशियो Solution था पहले, यानी कि पाँच रेशियो की वैल्यू हमें कितनी दे रखी है तीस लीटर। निकालना क्या है दो रेशियो की वैल्यू, तो सिमेट्री लगा लो, ये इसका छः मल्टीपल है तो दो का भी छः मल्टीपल कितना हो जाएगा बारह लीटर, यानी कि ऑप्शन डी। थर्टी थ्री, एक क्लब के पांच सदस्यों में से एक सदस्य के स्थान पर एक नया सदस्य लेने से उनकी औसत आयु उतनी ही रहती है जितनी दो वर्ष पूर्व थी। छोड़कर जाने वाले और नए सदस्य की आयु में कितने वर्ष का अंतर है। बिल्कुल इजी है, पेन का भी यूज नहीं करना था इसमें। देखो दो वर्ष के बाद आयु कितनी बढ़ जाएगी, एवरेज में तो बढ़ जाएगी दो, और टोटल एज सम में बढ़ जाएगी दो पाँच दस। लेकिन ये कह रहा है कि उतनी ही थी जितनी दो वर्ष पूर्व थी, यानी कि उसमें कुछ भी अंतर नहीं आया। क्यों अंतर नहीं आया? क्योंकि जो जाने वाला था वो दस साल बड़ा था आने वाले से, तो अंतर कितना हो जाएगा? दस वर्ष, ऑप्शन ए। अब बेसिक से समझेंगे तो कैसे समझेंगे, देखो पांच सदस्यों की जो एवरेज आयु है वो मान लेते हैं, एवरेज एज है एक्स मान लेते हैं। फिर मान लेते हैं कि जाने वाले सदस्य की आयु ये हो जाएगी वाई और आने वाले सदस्य की आयु हो जाएगी जेड। अब ये पांच सदस्यों की एवरेज है तो इनका सम कितना हो जाएगा सभी पांचों का, ये हो जाएगा पाँच एक्स। तो इनकी आयु का सम था पाँच एक्स, इसमें से एक सदस्य चला गया जिसकी आयु थी वाई, तो इसमें से चला गया तो माइनस वाई, और उसकी जगह पर कोई अलग सदस्य आ गया जिसकी आयु थी जेड वर्ष, तो प्लस में जेड कर देंगे। अब ये टोटल एज है पांच सदस्यों की, हमें निकालनी है एवरेज, तो डिवाइड करेंगे पाँच से। अब ये एवरेज कितनी है, जितनी दो वर्ष पूर्व थी। आज तो है इनकी एवरेज एक्स, तो दो वर्ष पूर्व कितनी हो जाएगी, एक्स माइनस में दो। ये सब सिखा रखा, जितने वर्ष पहले देखना हो तो माइनस कर देते हैं और बाद में देखना हो तो प्लस कर देते हैं। तो ये एवरेज हो जाएगी, दो वर्ष पूर्व थी एक्स माइनस टू। अब इसको सोल्व कर लेते हैं, पाँच एक्स माइनस वाई प्लस में जेड, पाँच के मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच एक्स माइनस में दस, पाँच एक्स से पाँच एक्स कैंसिल, यहाँ से वाई कॉमन लेंगे तो माइनस वाई माइनस में जेड बराबर माइनस दस, माइनस से माइनस कैंसिल तो वाई माइनस जेड बराबर में दस। पूछा क्या था, छोड़कर जाने वाले और नए सदस्य की आयु में कितने वर्ष का अंतर है, तो छोड़कर जाने वाले की आयु थी वाई और आने वाले की जेड, इनका अंतर दस वर्ष, ऑप्शन ए। आपको इतना सोल्व नहीं करना था, डायरेक्ट इसका आंसर दस होता, बता दिया था पहले ही। अब चलते हैं थर्टी फोर पर। एक व्यक्ति एक मेज को दस परसेंट के लाभ पर बेचता है, यदि वह मेज को उसके क्रय मूल्य से पाँच परसेंट कम मूल्य पर खरीदता और अस्सी रुपये अधिक में बेचता तो उसे बीस परसेंट का लाभ होता, मेज का क्रय मूल्य कितना होगा। मान लेते हैं कि क्रय मूल्य है हंड्रेड रुपये और उसने उसको बेचा दस परसेंट के लाभ में, यानी कि एक सौ दस में बेचा। फिर बोला कि पाँच परसेंट कम में खरीदता तो कितने में खरीदता, पिचानवे में, और अस्सी रुपये का अधिक में बेचता तो उसको बीस परसेंट का लाभ होता। अब पिचानवे में खरीदी तो बेचा कितने में, पिचानवे के एक सौ बीस परसेंट में, इतने में बेचेगा तभी उसे प्रॉफिट होगा। यहाँ से आप डायरेक्ट भी निकाल सकते हो, पिचानवे का बीस परसेंट हमें निकालना है तो दस परसेंट तो नौ पॉइंट पाँच, बीस परसेंट नौ दूनी अठारह और एक उन्नीस रुपये, उन्नीस रुपये प्रॉफिट कमाना है। पिचानवे में खरीदा था तो कितने में बेचेगा, पिचानवे और उन्नीस, यानी कि एक सौ चौदह में बेचेगा। अब इतने में बेचेगा तो कितने अधिक में बेचा है, हमारे हिसाब से तो बेचा है चौदह रुपये, सॉरी चार रुपये ज़्यादा में, और क्वेश्चन में कह रहा कि अस्सी रुपये अधिक में बेचा, तो चार रुपये की वैल्यू है अस्सी, पूछा है सीपी, तो सीपी हमने माना था सौ, तो सौ की वैल्यू हमें यहाँ से निकालनी है। सिमेट्री लगा सकते हैं, यहाँ से ये पच्चीस मल्टीपल है, यहाँ से पच्चीस मल्टीपल निकालेंगे तो पच्चीस आठ दो सौ और एक जीरो है, यानी कि दो हज़ार सीपी हो जाएगा ऑप्शन सी। अब चलते हैं थर्टी फाइव पर। एक थैले में एक रुपये पचास पैसे तथा बीस पैसे के सिक्के हैं। एक रुपये तथा पचास पैसे के सिक्कों का अनुपात दो अनुपात पाँच है। पचास पैसे तथा बीस पैसे के सिक्कों का अनुपात चार अनुपात आठ है। यदि कुल धनराशि ग्यारह सौ सत्तर है तो बीस पैसे के सिक्कों की संख्या बताओ। डिनोमिनेशन हमें दे रखा है, यानी कि प्रारूप। एक रुपये के सिक्के हैं और पचास पैसे के, तो पचास पैसों को भी हम रुपये में बनाएंगे तो पचास बटा सौ करेंगे, यानी कि एक बटा दो होगा। बीस पैसे के सिक्कों को भी हम रुपये में बनाएंगे तो बीस पैसे को डिवाइड करेंगे सौ से, यानी ये हो जाएगा एक बटा पाँच। अब ये डिनोमिनेशन रुपये में है। फिर यहाँ पर हमें दे रखे नंबर ऑफ कॉइन्स कितनी दे रखे हैं ये, एक रुपये और पचास पैसे के सिक्कों का अनुपात दो अनुपात पाँच है और पचास पैसे और बीस पैसे के सिक्कों का अनुपात चार अनुपात आठ है। तो यहाँ से इनकी रेशियो निकालेंगे। यहाँ पर खाली जगह है तो इसके साइड में कितना है पाँच, पाँच उठाएंगे। यहाँ पर खाली जगह है, इसके साइड में चार है तो चार उठाएंगे। कुछ कैंसिल होता तो कैंसिल कर लेते हैं, तो सभी में चार है, चार से चार कैंसिल, यहाँ पर बचेगा दो। तो रेशियो हो जाएगी दो रेशियो पाँच रेशियो दस। ये हो जाएंगे नंबर ऑफ कॉइन्स की रेशियो। हमें निकालना है वैल्यूज, वैल्यूज बोलो या फिर टोटल रुपए बोल सकते हैं। तो ये क्या होता है, डिनोमिनेशन और नंबर ऑफ कॉइन्स की मल्टीप्लाई। तो कितना हो जाएगा दो गुणा एक दो, पाँच गुणा एक बटा दो यानी कि पाँच बटा दो, दस गुणा एक बटा पाँच यानी कि दो। अब ये टोटल रुपए हैं रेशियो के अंदर, तो इनको ऐड कर लेते हैं। रेशियो के अंदर टोटल रुपए कितने हैं, तो ये हो जाएंगे, नीचे भी दो बना लेते हैं तो ऊपर नीचे दो की मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा चार और पाँच नौ, नौ और चार तेरह, तो तेरह बटा दो ये टोटल रुपए हैं रेशियो के अंदर। और हमें दे रखे ग्यारह सौ सत्तर। पूछा क्या है, बीस पैसे के सिक्कों की संख्या, तो बीस पैसे के सिक्के इस साइड ये रहे, तो इसकी रेशियो कितनी है, ये है दस रेशियो, तो दस रेशियो की वैल्यू हमें यहाँ से निकालनी है। तो ये हो जाएगा ग्यारह सौ सत्तर डिवाइड में तेरह बटा दो, दो ऊपर चला जाएगा। ये एक रेशियो की वैल्यू है, निकालनी दस रेशियो की वैल्यू है, तो तेरह निम्मा एक सौ सत्रह, नौ दूनी अठारह और दो जीरो यानी कि अठारह सौ सिक्के थे बीस पैसे के, ऑप्शन डी। अब चलते हैं थर्टी सिक्स पर। दो आदमी तथा एक औरत मिलकर किसी कार्य को चौदह दिन में पूरा कर सकते हैं, जबकि चार औरतें तथा दो आदमी मिलकर उसी कार्य को आठ दिन में पूरा कर सकते हैं। यदि एक आदमी को कार्य करने के बदले छह सौ रुपये प्रतिदिन मिलते हों तो एक औरत को प्रतिदिन कितनी धनराशि मिलनी चाहिए? तो रुपये मिलेंगे उनको उनकी एफिशिएंसी के अकॉर्डिंग। तो सबसे पहले हमारा काम है एफिशिएंसी निकालना।
पहली लाइन में बोला कि दो आदमी यानी कि दो मैन और एक वुमेन मिलकर किसी काम को करते हैं चौदह दिन में, तो ये टोटल वर्क हो जाएगा, ये बराबर हो जाएगा। दूसरी लाइन में बोला कि चार वुमेन और दो मैन ये किसी काम को करते हैं आठ दिन में, तो ये भी वर्क है, तो वर्क तो बराबर है, इनको बराबर रख लिया। दो से कैंसिल कर लेते हैं, दो चौका आठ, दो सत्ते चौदह, सात की मल्टीप्लाई करेंगे, सात दूनी चौदह एम, सात डब्लू और ये सोलह डब्लू प्लस में आठ एम, तो आठ एम को इस साइड लेके आएंगे तो ये बचेगा छः एम, सात एम को इस डब्लू को इस साइड लेके जाएंगे राइट साइड, तो ये बचेगा नाइन डब्लू, तो एम डिवाइड में डब्लू कितना हो जाएगा नाइन बाई सिक्स। कैंसिल भी कर सकते हैं, तीन से तो तीन, तीन नौ, तीन दूनी छः, तो मैन की एफिशिएंसी है तीन रेशियो, वुमेन की एफिशिएंसी है दो रेशियो। हमें दे रखा था कि एक आदमी को मिलते छः सौ रुपये, तो आदमी की एफिशिएंसी तीन थी, यानी कि तीन रेशियो की वैल्यू है छः सौ। पूछा है एक औरत को प्रतिदिन कितनी धनराशि मिलेगी, तो दो रेशियो निकालनी है, तो दो रेशियो की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सिमेट्री लगा के देख सकते हो, ये इसका दो सौ मल्टीपल है, तो दो का भी दो सौ मल्टीपल कितना हो जाएगा चार सौ, यानी कि ऑप्शन ए। अब चलते हैं थर्टी सेवन पर। यदि पाँच का पावर रूट एक्स है और प्लस में बारह की पावर रूट एक्स बराबर में तेरह की पावर रूट एक्स है, तो एक्स का मान क्या होगा, तो डायरेक्ट दिखाई दे रहा है कि चार होगा। क्यों होगा, आपको ट्रिपलेट याद होनी चाहिए थी इसमें। ट्रिपलेट क्या होती है, पाँच बारह तेरह, ये एक ट्रिपलेट होती है। अगर याद था तो दो तीन सेकंड का क्वेश्चन था। अब ट्रिपलेट है इसका मतलब क्या है, ये तो है बेस, ये है परपेंडिकुलर, ये है हाइपोटेन्यूज। बेस और परपेंडिकुलर आपस में चेंज भी हो सकते हैं, पाँच परपेंडिकुलर हो सकता है, बारह बेस भी हो सकता है, उससे कुछ फर्क भी नहीं पड़ेगा। तो पाइथागोरस थ्योरम क्या कहता है कि बेस का स्क्वायर प्लस में परपेंडिकुलर का स्क्वायर बराबर होता है हाइपोटेन्यूज के स्क्वायर के। तो बेस यहाँ पर है पाँच, यानी कि पाँच का स्क्वायर होगा और बारह का स्क्वायर होगा, बराबर होगा तेरह के स्क्वायर के। अब यहाँ पर पावर की जगह कितना है रूट एक्स और यहाँ पर है दो, यानी कि रूट एक्स की वैल्यू कितनी है दो है। दोनों साइड हम स्क्वायर करेंगे तो एक्स बराबर कितना होगा चार, ऑप्शन बी। अब चलते हैं थर्टी एट पर। वह कौन सी न्यूनतम संख्या है कि जिसे हम इसमें से घटाने पर एक पूर्ण वर्ग होगा। देखो इसको अगर हम डेसिमल हटा के लिखें तो ये हो जाएगा तीन सौ छब्बीस, पॉइंट के जगह लिखेंगे एक, और इसके बाद कितने अंक हैं तीन और तीन छः हैं, तो छः जीरो लगा देंगे, दो दो चार दो छः। इसमें से अब क्या माइनस करें कि एक पूर्ण वर्ग हो, तो आपको यहाँ से स्क्वायर याद होनी चाहिए थे। तीन सौ छब्बीस के पास आसपास एक स्क्वायर होता है अठारह का, तीन सौ चौबीस होता है, तो तीन सौ छब्बीस में से क्या माइनस करें तो दो माइनस करना पड़ेगा, और नीचे कितनी है जीरो है छः है, तो छः जीरो हो तो इसका स्क्वायर रूट करेंगे तो तीन जीरो बन सकती है, यानी कि इसमें से नीचे तो हमें बेस बराबर ही रखना पड़ेगा, डिनोमीटर बराबर रखना पड़ेगा, तो छः जीरो यहाँ पर हमें लगानी पड़ेंगी।
तो ये हो जाएगा तीन सौ छब्बीस में से दो माइनस करेंगे तो तीन सौ चौबीस, क्योंकि डायरेक्ट तभी माइनस कर सकते हैं हम अंश में जब डिनोमीटर सेम हो। और नीचे जीरो कितनी थी ये? छः जीरो होंगे नीचे भी, तो ये स्क्वायर हो जाएगा। किसका स्क्वायर हो जाएगा? अठारह बटा एक दो तीन, इसका स्क्वायर हो जाएगा ये। तो हमने क्या माइनस किया है? हमने माइनस किया है दो बटा एक के साथ ये छः जीरो, तो इसको पॉइंट लगा के लिखेंगे तो दो, एक की जगह पॉइंट, उसके बाद छः अंक थे तो एक दो तीन चार और पाँच एक दो हो जाएगा, तो ऑप्शन बी है। अब चलते हैं थर्टी नाइन पर। श्रेणी एक बटा पाँच गुणा नौ प्लस में एक बटा छः गुणा सात प्लस एक बटा सात गुणा आठ प्लस ऐसे ये आगे बढ़ते हुए बोल रखा कि पहले बीस पदों का योग कितना होगा। तो एक डिवाइड में पाँच मल्टीप्लाई में छः प्लस में वन डिवाइड छः मल्टीप्लाई सात प्लस में वन डिवाइड सात मल्टीप्लाई आठ, और ऐसे ये जा रखी है। इसमें हमें इनका जोड़ निकालना है। तो ये सीरीज हमने सीख रखी है। इनमें डिफरेंस कितना है? वन का, सभी में डिफरेंस वन का है और वही डिफरेंस ऊपर भी है। तो इसके लिए हमें चाहिए कि लास्ट जो टर्म है वो कितनी है। लास्ट टर्म अगर हमें मिल जाए तो हम इसका जोड़ निकाल सकते हैं। तो लास्ट टर्म कितनी हो जाएगी? टोटल है ये बीस पद, पहला पद हमें दे रखा है। तो अगर पाँच में हम उन्नीस ऐड करें तो लास्ट टर्म निकल कर आ जाएगी। अब उन्नीस ऐड क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हम पाँच वाली टर्म को जो पाँच है ये इसको काउंट कर रहे हैं, तो उन्नीस ऐड करना पड़ेगा। तो उन्नीस और पाँच चौबीस, यानी ये हो जाएगा चौबीस मल्टीप्लाई में पच्चीस। ये हो गई हमारी लास्ट टर्म। यहाँ पर गलती मत करना, पच्चीस गुणा छब्बीस मत करना। अब यहाँ से हम निकाल सकते हैं, कैसे निकालते हैं? ऊपर वाले जितने भी एक उनको काउंट कर लो, तो एक दो तीन चार, कितनी टर्म है? बीस। तो एक भी कितने हो जाएंगे? बीस। तो एक को बीस बार जोड़ेंगे तो बीस होगा, यानी ऊपर तो है बीस और नीचे कितना होगा? जो लार्जेस्ट फैक्टर है कितना है? पच्चीस, और जो छोटा फैक्टर है यहाँ पर पाँच, इसकी मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हो जाएगा पाँच से कैंसिल करेंगे चार, यानी कि चार बटा पच्चीस, इसको लिखना पॉइंट में, तो नीचे सौ बनाना पड़ेगा, तो ऊपर नीचे चार के मल्टीप्लाई कर देते हैं तो सोलह बटा सौ, ये हो जाएगा zero point one six, option A. अब चलते हैं फोर्टी पर। चार अंकों की ऐसी सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे पंद्रह, अठारह, इक्कीस और चौबीस से भाग देने पर क्रमशः ग्यारह, सत्रह, सॉरी ग्यारह, चौदह, सत्रह और बीस शेष बचे। तो सबसे पहले आप चेक करो क्या इनका डिफरेंस सेम आता है। देखो जब पंद्रह से भाग करते हैं तो ग्यारह शेष बचना चाहिए, डिफरेंस कितना आएगा? चार का। अब अठारह में से चौदह माइनस करेंगे डिफरेंस चार का आएगा, इक्कीस में सत्रह माइनस करेंगे चार आएगा, चौबीस में से बीस माइनस करेंगे चार आएगा। तो सबसे पहले आप इनका एलसीएम निकाल लो, उसमें से फिर ये डिफरेंस माइनस कर देना।
तो इसमें संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या चौबीस है, चौबीस के फैक्टर बनाएंगे, हमें एलसीएम निकालना है। तो चौबीस हो जाएगा आठ तिया चौबीस, यानी कि दो गुणा दो गुणा दो, ये हो गया आठ, आठ गुणा तीन। उसके बाद इक्कीस है, इक्कीस होता तीन गुणा सात, तीन तो है, एक सात चाहिए तो सात की मल्टीप्लाई। अठारह के लिए नौ गुणा में दो, तो तीन दूनी छः, छः तो हो गए, एक तीन और चाहिए तो छः तिया अठारह। अब पंद्रह के लिए तीन गुणा पाँच, तो तीन तो है, एक पाँच चाहिए, ये इसका एलसीएम हो जाएगा। कितना हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो ये तो हो जाएगा आठ और आठ पाँच चालीस, और यहाँ से तीन तिया नौ, नौ सत्ते तिरसठ, ये हो जाएगा जीरो, चार तिया बारह, चार छः के चौबीस और एक पच्चीस, यानी कि पच्चीस बीस, ये होगा इसका एलसीएम। अगर हमें ये नहीं बोला होता कि चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या, अगर ये नहीं बोला होता तो डायरेक्ट हम पच्चीस सौ बीस में से चार माइनस कर देते, आंसर निकल कर आ जाता। लेकिन इसने हमें बोला कि चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या, तो ये फॉर्मेट बनेगा ऐसा, पच्चीस बीस की मल्टीप्लाई के से करनी है और माइनस चार कर देना है, ये फॉर्मेट बनेगा। अब के यहाँ पर क्या रखें, के यहाँ पर आपको रखना पड़ेगा ऐसी संख्या जिससे ये चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या बने। तो अगर यहाँ पर हम चार रखेंगे तो पच्चीस चौका सौ, यानी कि फिर ये पाँच अंकों की संख्या बन जाएगी। अगर तीन रख के देखें तो बीस तिया साठ, के को हम तीन रख कर देख रहे हैं तो बीस तिया साठ और पच्चीस तिया पिचहत्तर, तो पिचहत्तर सौ साठ बनेगा। और इसमें से हमें चार माइनस करना पड़ेगा क्योंकि पिचहत्तर सौ साठ तो ये पूरा पूरा भाग हो जाएगा, तो चार माइनस करेंगे तो पिचहत्तर सौ छप्पन होगा। ये इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। ये सब एलसीएम और एचसीएफ वाले चैप्टर में सिखा रखा है। फोर्टी वन पर चलते हैं। दो प्रत्याशियों के बीच एक चुनाव में दस प्रतिशत मत अवैध घोषित हुए। एक प्रत्याशी जिसे कुल वैध मतों का बासठ प्रतिशत मिला, इक्कीस हजार छह सौ मतों से विजयी हुआ। ग्रामीण चुनाव के कुल मतों की संख्या कितनी थी? तो यहाँ पर हम मान लेते हैं कि टोटल वोटर्स कितने हैं, हंड्रेड एक्स। अब इसमें से दस परसेंट इनवैलिड हो गए, तो वैलिड कितने होंगे, नब्बे परसेंट, यानी कि सौ एक्स का नब्बे परसेंट कितना होगा, नब्बे एक्स। अब ये वोट हमारे वैलिड। फिर बोला है कि एक प्रत्याशी को जिसे कुल वैध मतों का यानी कि वैलिड वोट का बासठ परसेंट मिला, तो इसका बासठ परसेंट कितना हो जाएगा, नब्बे एक्स का बासठ परसेंट मिला। तो दूसरे को कितना मिलेगा, दूसरे को मिलेगा नब्बे एक्स का, सौ में से बासठ माइनस करेंगे तो ये होगा आठ अड़तीस परसेंट। तो इसको ज़्यादा मिले, इसको कम मिले तो जीतेगा। और ये कितने वोटों से जीतेगा, परसेंटेज में निकाल लेते हैं, तो ये जीतेगा नब्बे एक्स का बासठ में से अगर अड़तीस माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा बारह में से आठ गया तो चार, पाँच में से तीन गया तो दो, तो नब्बे एक्स का चौबीस परसेंट से ये जीत गया। और ये वैल्यू हमें दे रखी है इक्कीस हज़ार छः सौ के बराबर। तो यहाँ से हंड्रेड एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं, पहले एक्स की निकाल लेते हैं, तो ये हो जाएगा नब्बे एक्स मल्टीप्लाई में चौबीस बटा सौ बराबर में इक्कीस हज़ार छः सौ। तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इक्कीस हज़ार छः सौ मल्टीप्लाई में सौ डिवाइड में नब्बे डिवाइड में चौबीस। ये तो है एक्स की वैल्यू, हमें निकालनी है हंड्रेड एक्स की वैल्यू, क्योंकि टोटल वोट हमने हंड्रेड एक्स माने थे। तो सौ की मल्टीप्लाई कर देते हैं। अब जीरो से जीरो कैंसिल, अब चौबीस का कितना मल्टीपल है ये, तो ये हो जाएगा चौबीस निमे दो सौ सोलह, यानी कि ये तो हो जाएगा नब्बे, नौ से नौ कैंसिल, तो ये हो जाएगा फिर दो दो चार और एक पाँच जीरो है, एक के साथ पाँच जीरो लगा देंगे, कितना हो जाएगा ये एक लाख, ऑप्शन ए। अब चलते हैं फोर्टी टू पर। ग्यारह परिणामों का औसत पचास है, यदि प्रथम छह परिणामों का औसत उनचास हो तथा अंतिम छह का औसत बावन हो तो छठा परिणाम ज्ञात कीजिए। यहाँ पर परिणाम थे ग्यारह और यहाँ पर बोला कि छह परिणाम का औसत उनचास था और अंतिम छह का औसत बावन था, तो छह और छह बारह, इसका मतलब यहाँ पर जो बीच वाली संख्या है वो दो बार काउंट हो चुकी है और कौन सी थी वो छठा परिणाम था। तो यहाँ से हम इनका सम करके ग्यारह वाले सम में से माइनस कर देंगे। छः का औसत था उनचास, तो यहाँ से सम निकल कर आएगा छः का, और छः का फिर अंतिम छः का औसत था बावन, ये हो जाएगा टोटल बारह परिणामों का सम। अब इसमें से हमें क्या करना है, माइनस करना है, माइनस करना है ग्यारह परिणामों का सम, तो ग्यारह गुणा में पचास। फॉर्मूला होता है एवरेज बराबर सम डिवाइड में नंबर ऑफ वैल्यूज, तो सम निकालना तो एवरेज और नंबर की मल्टीप्लाई कर दी। अब यहाँ से आप इनकी मल्टीप्लाई मत करना, छः कॉमन ले सकते हैं, अलग अलग मल्टीप्लाई करोगे तो टाइम ज़्यादा लगेगा। तो छः कॉमन लेने के बाद बचेगा उनचास और बावन, उनचास प्लस में बावन, तो नौ और दो ग्यारह, चार और पाँच नौ और एक दस, माइनस में ग्यारह पाँच पचपन एक जीरो, छः के मल्टीप्लाई करेंगे तो छः सौ छः माइनस में पाँच सौ पचास, तो कितना होगा ये छप्पन, छप्पन इसका आंसर होगा ऑप्शन डी। तो यही क्वेश्चन इसमें पूछे गए थे। अगर किसी क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।